सो हेलो एवरीवन, अगर आप लोग भी अपने मोबाइल के किसी भी एप्लीकेशन या फिर गेम को हाइड करना चाहते हैं और आप लोग यूट्यूब पर काफ़ी ज़्यादा videos देख चुके हैं, सर्च कर चुके हैं, बट आपको कोई भी ऐसा वीडियो नहीं मिला है जिससे कि आप लोग आसानी से अपने मोबाइल के किसी भी गेम को या फिर ऐप को या फिर application को हाइड कर सकें, तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको जो भी तरीका बताने वाला हूँ, ये तरीका आपके पास किसी भी कंपनी का मोबाइल हो, सभी कंपनीज के मोबाइल में हंड्रेड परसेंट वर्क करता है। तो किस तरह से आपको अपने मोबाइल में application को हाइड करना है, उससे पहले मैं आपको यहाँ पर कुछ डेमो के तौर पर दिखा देता हूँ कि जब आपका application आपके मोबाइल फ़ोन में हाइड हो जाएगा तो वो आपको किस तरह से दिखेगा। यहाँ पर दोस्तों आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा होगा। सबसे पहले आपको नीचे की साइड से स्क्रॉल करना है, उसके बाद आपको थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं, आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है हाइड ऐप का, तो आपको सिंपली से यहीं पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड डालने के लिए कहेगा, तो आपको पहले ही एक पासवर्ड बना लेना है। पासवर्ड आपको किस तरह से बनाना है वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। उसके बाद जैसे ही आप पासवर्ड डालेंगे उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो आपने जितने भी एप्लीकेशंस को हाइड किया था वो सभी एप्लीकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। चलिए अब हम आपको बता देते हैं कि किस तरह से आप लोगों को इसमें पासवर्ड क्रिएट करना है और किस तरह से आपको application को हाइड करना है और कौन सा application आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको एक application को सर्च करना है। आपको टाइप करना है Microsoft launcher और इसके बाद आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपको फर्स्ट नंबर पर ही application देखने को मिल जाएगा। मेरे मोबाइल में ये पहले से ही इंस्टॉल है, इसलिए यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ रहा है और आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। अब तक इस application को 10 मिलियन से भी ज़्यादा लोग इंस्टॉल कर चुके हैं। इसके बाद जब आप इसे ओपन करेंगे तो आपसे कुछ परमिशंस मांगेगा, उन परमिशंस को आपको अलाउ कर देना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको करना क्या है, यहाँ से कुछ इस तरह से स्क्रॉल करना है तो आपके मोबाइल में जितने भी एप्लीकेशंस हैं वो सभी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। ऊपर के साइड में आपको थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है हिडन ऐप्स, तो हिडन ऐप्स पर जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद आपको हाइड ऐप्स वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आप लोग जिन जिन भी एप्लीकेशंस को हाइड करना चाहते हैं उन application को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर डेमो के तौर पर कुछ एप्लीकेशंस को सिलेक्ट कर लेता हूँ हाइड करने के लिए। इसके बाद आपको डन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो जितने भी आपने एप्लीकेशंस को सिलेक्ट किया है वो एप्लीकेशन यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे और इसके बाद आपको बैक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपके एप्लीकेशंस तो हाइड हो चुके हैं, बट अभी यहाँ पर कोई भी पासवर्ड नहीं लगा हुआ है। पासवर्ड को लगाने के लिए ऊपर के साइड में एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है सेटिंग, तो आपको यहाँ पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सेट पासवर्ड वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना है।
इसके बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, साइन इन और स्किप। तो आपको यहाँ पर साइन इन नहीं करना है, स्किप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप जो भी पासवर्ड सेट करना चाहते हैं उस पासवर्ड को यहाँ पर टाइप कर देना है। दोबारा से आपको उसी पासवर्ड को टाइप करना है। अब आपका सक्सेसफुली यहाँ पर पासवर्ड सेट हो चुका है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर इस तरह से स्क्रॉल करना है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है, हिडन ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने जो भी पासवर्ड को सेट किया था उस पासवर्ड को एंटर करना है। तो आपने जितने भी एप्लीकेशंस को हाइड किया था वो सभी एप्लीकेशंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों अगर आप लोग और एप्लीकेशंस को हाइड करना चाहते हैं तो आपको Hide Apps वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद और भी एप्लीकेशंस को हाइड कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप लोग किसी भी application को अनहाइड करना चाहते हैं, आप जैसे ही यहाँ पर अनहाइड पर क्लिक करेंगे तो सिर्फ एक ही क्लिक में application अनहाइड हो जाएगा। इसके बाद आपको बैक आ जाना है और वो application आपके अनहाइड हो जाएंगे। इसके बाद दोस्तों आप लोग जब इसे सर्च करेंगे यहाँ से तो आपने जो भी application को हाइड किया था वो कोई भी application आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक प्रॉब्लम है, अगर आप लोग Play Store में उस application को सर्च करेंगे, जो भी application आपने वहाँ पर हाइड किया था, तो आपको Play Store में वो application देखने को मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग चाहते हैं कि Play Store से भी वो application सर्च करने पर ना आए तो इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है, आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं। उस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि आप किस तरह से Play Store में किसी भी application को हाइड कर सकते हैं, यानी कि आप जिस भी application को सर्च करेंगे तो वो application सर्च करने पर नहीं आएगा। उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और हम मिलते हैं आपसे फिर से किसी एक नई वीडियो के साथ। और वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।